मेरे पहरे देश्वासियों, मन की बात में अब मैं उस विशे को साजा करना चाहता हूँ, जिससे सुनकर हर भारत वासी का सीर गर्व से उंचा हो जाएगा, लेकिन इसके बारे मैं बताने से पहले मैं आप से एक सवाल करना चाहूँगा, क्या आपने चराई देवु मैदाम क सुनेंगे और बड़े उत्सां से दूसरों को बताएंगे, असम के चराई देवु मैदाम को युनेश्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया जा रहा है, इस लिस्ट में यह भारत की 43 वी लेकिन 39 की पहली साइट होगी, साथियों, आपके मन में यह सवाल जरूर आ रहा होगा, कि चराई देवु मैदाम आकिर है क्या, और यह इतना खास क्यों है, चराई देवु का मतलब है, Signing City on the Hills, यानि पहड़ी पर एक चमकता शहर, यह अहुम राजमोंस की पहली राजधानी थी, अहुम राजमोंस के लोग अपने पुर्वजों के शव और इनकी कीमती चीजों को पारमपारी ग्रूप से मैदाम में रखते थे, मैदाम टीले नुमा एक धाचा होता है, जो उपर मिट्टी से ढखा होता है, और नीचे एक या उससे ज़्यादा कमरे होते हैं, यह मैदाम अहुम सामराज्य के दिवंगत राजाओं और गन्मान्य लोगों के प्रती स्रद्धा का प्रतीक है, अपने पुर्वजों के प्रती सम्मान प्रकट करने का यह तरीका बहुत यूनिक है, इस जगह पर सामुदा एक पुजा भी होती थी, साथियों, अहुम सामराज्य के बारे में दूसरी जानकार्या आपको और हैरान करेगी, तेरवी सताब्दी के शुरू होकर यह सामराज्य, उन्नीश्वी सताब्दी की सुरुवात तक चला, इतने लंबे कालखन तक एक सामराज्य का बने रहना बहुत बड़ी बात है, शायत अहुम सामराज्य के सिध्धान्त और विश्वास इतने मजबूत थे कि उसने इस राजवोंस को इतने समय तक कायम रखा, मुझे आद है कि इसी वर्ष नव मार्च को मुझे अदम में साहस और शावर्य के प्रतीक महान अहुम योद्धा लसिद बौर्फुकन की सबसे उची प्रतिमा के अनावराण का सौभाग मिला था, इस कारकम के धोरान अहुम समुदाए आध्यात्मिक परंपरा का पानन करते हुए मुझे अलग ही अनुभा हुआ था, लसित मैदाम में अहुम समुदाए के पुर्वजों को सम्मान देने का सौभाग मिलना मेरे लिए बहुत बड़ी बात है, अब चराई देवु मैदाम के वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनने का मतलब होगा कि हाँ पर और अधिक परियाटक आएंगे, आप भी भविश्य के अपने ट्राविल प्लांस में इस साइट को जरूर शामिल करिएगा,